जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है और आप सभी को धनतेरस की ढेर सारी शुभकामनाएँ। धनतेरस का पर्व शास्त्रों के द्वारा क्यों मनाया जाता है और इसका पूजा का समय क्या है? पौराणिक मान्यता अनुसार, शास्त्रों के अनुसार समुद्र मंथन के समय कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन भगवान धन्वंतरी अपने हाथों में अमृत से भरा कलश लेकर प्रकट हुए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान धन्वंतरी विष्णु के अंश अवतार माने जाते हैं। संसार में चिकित्सा विज्ञान को विस्तार और प्रसार के लिए ही भगवान विष्णु ने यह अवतार लिया था। भगवान धन्वंतरी के प्रकट होने के उपलक्ष्य में यह धनतेरस का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा के साथ साथ यमराज जी की भी पूजा की जाती है। तो देखो, धनतेरस के दिन बर्तन, सोना, चांदी, वही खाता, मांगलिक वस्तुएँ और घर में आवश्यक सामान इस दिन खरीदे जाते हैं। जिनकी पूजा दीपावली के दिन करते हैं, इस दिन खरीदा हुआ सामान शुभ माना जाता है। इस वर्ष 2019 में धनतेरस 25 तारीख व 26 तारीख को मनाई जाएगी। 25 तारीख को प्रदोष वेला में सात बजकर के पाँच मिनट से साढ़े आठ बजे तक रहेगी। तो इस प्रकार 26 तारीख को दिन में तीन बजकर के छियालीस मिनट तक धनतेरस का शुभ मुहूर्त माना जाता है। 25 तारीख के दिन शुभ मुहूर्त सुबह आठ बजे से दस बजकर के चालीस मिनट तक लाभ और अमृत शुभ माना जाते हैं। दोपहर सवा बारह से एक बजकर के तीस मिनट तक, साई साढ़े चार से छः बजे तक व प्रदोष वेला छः से साढ़े आठ बजे तक शुभ मानी जाएगी। छब्बीस तारीख के दिन भी यह शुभ मुहूर्त है। सुबह आठ बजे से नौ बीस तक और दोपहर सवा बारह से तीन बजे तक शुभ मुहूर्त रहेगा। इस समय जो भी सामान खरीदा जाएगा वह अति शुभ माना जाएगा और भगवान विष्णु की कृपा बनी रहेगी और धन धान्य से परिपूर्ण रहेंगे। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।